जय हिंद दोस्तों welcome back to our channel welcome back to Jobteria I hope so कि आप लोग फिट एंड फाइन होंगे और अपने स्टडी को बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। एक बार फिर आप सभी को Jobteria फैमिली में बहुत बहुत वेलकम करते हैं। जी हाँ दोस्तों, झारखंड सहायक आचार्य भर्ती यानी छब्बीस हज़ार एक पदों की जो निकाली गई है, उसका फिर से आवेदन प्रक्रिया का जो है लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है, जैसा कि आपको मालूम होगा। जिसका आवेदन जो है रजिस्ट्रेशन आप जो है तेईस मार्च से लेकर जो है आपका छः अप्रैल तक आप कर पाएंगे। और यहीं फ़ोटो और सिग्नेचर और बात करें फ़ोटो एडिटिंग का या फिर आप बात करें पेमेंट का, इस सब मिला के आपका करेक्शन का विंडो जो है ट्वेल्व अप्रैल तक जो है आपका यहाँ पे ओपन रखा गया है। ऐसे में बहुत सारे तमाम कैंडिडेट का यहाँ पे फॉर्म भरते समय जो है डाउट आ रहे हैं और बहुत सारे उनके मन में सवाल है, असमंजस में है और होना भी चाहिए क्योंकि कुछ हालात ही ऐसे हैं झारखंड में। उनका फर्स्ट क्वेरी ये है कि जो जेटेट जो 2016 वाले पास आउट किए हैं, जो दोनों लेवल में पास किए हैं, यानी पत्र वन और पेपर टू दोनों ही जो है उन्होंने क्वालिफाई कर रखा है, तो उनके मन में डाउट है क्या मैं दोनों पत्र अगर मैं एलिजिबल हूँ तो मैं क्या भर देता हूँ तो मेरा क्या यहाँ पे कोई आगे जाके प्रॉब्लम होगी, क्या मुझे जो है यहाँ पे एक ही का एडमिट कार्ड आएगा, और पे, प, पेपर वन और पेपर टू में क्या मैं जो है पत्र वन की बात करूँ और पत्र टू में क्या मैं सेम भाषा रख सकता हूँ, सेम लैंग्वेज रख सकता हूँ। तो इन सभी तमाम जो है बिंदुओं पर इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको जो है यहाँ पे ऑथेंटिक वे में परीक्षा की तिथि भी मैं बताने वाला हूँ। एक प्रैक्टिकल वे में मैं आपको बताऊँगा कि आपका परीक्षा कब तक होनी है। तो वीडियो को अंत तक वॉच कीजिएगा। चैनल पर दोस्तों अगर फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि कोई भी अपडेट सहायक आचार्य के रिगार्डिंग आए तो आपको मिस ना हो, आप तक मिलती रहे। जी हाँ दोस्तों, मैं अगर बात कर लूँ आपका जो है जो 2016 में जो जेटेट क्वालिफाई किए हुए हैं, यानी वो दोनों ही पेपर यानी प्राइमरी और मिडिल स्कूल दोनों में जो है एलिजिबल रखते हैं। तो बिल्कुल अगर वो दोनों में एलिजिबल हैं आप तो दोनों ही फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। बट वन कंडीशन रहेगा कि आपको जो है फॉर्म पत्र जो फॉर्म वन भर रहे हैं, यानी मिडिल स्कूल का जो भरेंगे उसमें जो आपका मोबाइल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर, मोबाइल नंबर और आपका जीमेल जो होना है वो आपका यूनिक होना चाहिए। उसका इस्तेमाल आप जो है मिडिल स्कूल वाले यानी कक्षा सिक्स टू एट के लिए जो है यूज़ नहीं करेंगे। उस सेम मोबाइल नंबर और जीमेल का यूज़ नहीं करना है, बस इतना काम करना है। क्योंकि वहाँ पे क्या होता है कि सेम नंबर और सेम जो आप जब जीमेल जाता है तो कहीं ना कहीं वहाँ पे जैसे सी ये सोचती है कि एक ही कैंडिडेट दो बार फॉर्म को भर दिया है तो वहाँ पे जो है कहीं ना कहीं चीज़ें फंसने की चांसेस रहती है तो आपको रिस्क नहीं लेना है। अगर आप दोनों पेपर में क्वालिफाई किए हैं, किए हुए हैं जेटेट, और जैसा कि आपको मालूम है प्राइमरी के लिए तो डीएलएड चाहिए होता है, इंटरमीडिएट में फिफ्टी परसेंट विद डीएलएड चाहिए, और या जेटेट क्वालिफाई होना चाहिए या फिर सीटेट का फर्स्ट पेपर आपके पास होना चाहिए, तो आप एलिजिबल होंगे। वहीं अगर सिक्स टू एट की बात करें तो आपका जो है graduation with fifty percent marks, then आपका जो है बीएड होना चाहिए, देन सीटेट का सेकंड पेपर क्वालिफाई होना चाहिए या फिर आपका जेटेट का सेकंड पेपर क्वालिफाई होना चाहिए। तो ये अगर अर्हता है और एक सिंगल कैंडिडेट हैं जिनके दोनों ही डिग्री हैं तो बिल्कुल दोनों में ही आप जो है फॉर्म को फिल कर सकते हैं, बशर्ते जो है आपका जीमेल और मोबाइल नंबर डिफरेंस होना चाहिए। और वहीं अगर बात कर ले पेपर, पत्र वन और पत्र टू में जो है क्या रखा जाए, क्या सेम भाषा रखा जाए, तो यस, यहाँ पे दोनों भाषा सेम रख सकते हैं दोनों पेपर में। रीज़न ये होगा कि आपका जो है पत्र वन में अगर आप हिंदी रखते हैं और पत्र टू में भी आप हिंदी रखते हैं, तो हिंदी दोनों पत्र में अगर रखेंगे भी तो दोनों का जो है सिलेबस डिफरेंट रहने वाला है। यानी पत्र वन से जो आपकी हिंदी पूछी जाएगी वो पत्र टू में और जो है डिफरेंट से डिफरेंट होगी, यानी पत्र टू में आपको डिफरेंट देखने को मिलेगी। और पत्र वन और पत्र टू यानी दोनों के रिगार्डिंग मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया हुआ है जिसमें मैंने बेस्ट बुक रिसोर्सेज और आपके जो है डिटेल सिलेबस के बारे में चर्चा किए हैं। तो उस वीडियो को अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का जो है लिंक डाल दूंगा, तो उसको आप वहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। और वहीं अगर बात करें आपका परीक्षा तिथि, तो परीक्षा तिथि की बात करें तो बात करते हैं परीक्षा तिथि की, तो ये आपका इलेक्शन पे और सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट पे टिकी हुई है। बात करें इलेक्शन की, तो इलेक्शन जो आपका होना है वो आपका 19 अप्रैल टू 1 जून तक आपका जो है इलेक्शन होगी, जिसमें 546 मेंबर्स का जो है इलेक्शन होना है और ये एट्टी एटीन्थ लोकसभा जो है एडिशन है। तो 19 अप्रैल से 1 जून तक आपका इलेक्शन ही चलेगा और आपका रिजल्ट जो इलेक्शन का आना है, so result will be announce on fourth June 2024। Fourth June को जो है आपका यहाँ पे रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। तो इस पीरियड में 19 अप्रैल टू 1 जून के पीरियड इस बीच में तो आपका इलेक् मतलब एग्ज़ाम कंडक्ट कराना पॉसिबल है नहीं, यहाँ होगी भी नहीं इस डेट में। जून के आफ्टर जून, फर्स्ट जून के बाद, यानी यहाँ पे अगर बात करें तो जून मंथ में आपके एग्ज़ाम हो जाने की बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। हो सके तो आपका जो है मिड जून में हो, नहीं तो लास्ट वीक ऑफ जून में आपका यहाँ पे पॉसिबिलिटी दिखती है। और वहीं अगर बात करें सुप्रीम कोर्ट केस हियरिंग की, तो नेक्स्ट हियरिंग आपका जो है जो है देखिए फिफ्थ अप्रैल के बीच तक हो जाना चाहिए। तो उसमें क्या कुछ अपडेट आता है तो उससे काफ़ी हद तक फाइनलाइज हो जाएगा कि आपका एग्जैक्ट एग्ज़ाम डेट क्या निकलने वाली है। लेकिन आप अभी तक मान के चलें कि डेढ़ दो महीना आपके पास अभी भी है, टाइम है, इसके बाद आपकी एग्ज़ाम कंफर्म है, हो जाएगी। तो अभी का यही अपडेट था दोस्तों। I hope so कि वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी अपडेट आपको मिस ना हो, आप तक मिलती रहे। Thanks for watching.